दोस्तों, क्या आप जानते हैं एक छोटी सी इलायची सेहत के लिए कितना बड़ा खजाना है? आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि इलायची खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, वैसे तो इलायची के बारे में लोग यही जानते हैं कि इलायची दो प्रकार की होती है, एक छोटी इलायची और दूसरी बड़ी इलायची। लेकिन हम आपको बताएंगे कि इलायची कितने प्रकार की होती है। दोस्तों, इलायची छह प्रकार की होती है: छोटी इलायची, बड़ी इलायची, हरी इलायची, काली इलायची, भूरी इलायची, नेपाली इलायची और बंगाल इलायची यानी कि लाल इलायची। दोस्तों, इलायची हमारे लिए इसलिए फायदेमंद होती है क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में पोषक तत्व पाए जाते हैं। इलायची में कैलोरी, पॉली अनसैचुरेटेड वसा, मोनो अनसैचुरेटेड वसा, cholesterol, sodium, potassium, carbohydrate, fibre, protein, vitamin A, vitamin C, calcium, vitamin D, vitamin B six, cobalamin और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इलायची खाने के कौन-कौन से फायदे हमें हासिल होते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, इलायची का सेवन आपको यौन रोग या गुप्त रोग से निजात दिलाती है। रात को सोते टाइम दूध में इलायची को अच्छे से उबालकर शहद में मिलाकर सेवन करें। इलायची का नियमित सेवन करने से कैंसर जैसी गंभीर बीमारी को भी आप मात दे सकते हैं, क्योंकि इलायची में एंटी इंफ्लामेटरी तत्व मुंह का कैंसर, त्वचा के कैंसर से लड़ने में बहुत ही कारगर होते हैं। इलायची में मैग्नीशियम और पोटेशियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जिससे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन हमेशा सामान्य बना रहता है और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है। साथ ही अगर आप गैस, एसिडिटी और पेट की समस्याओं से परेशान हैं तो हमेशा भोजन करने के बाद इलायची का सेवन जरूर करें, इससे आपको बहुत ही फायदा हासिल होगा। अगर आपको सांस की बीमारी है तो फिर तो इलायची आपके लिए अमृत जैसी है। ऐसा इसीलिए क्योंकि इलायची की तासीर गर्म होती है। अस्थमा में इलायची कारगर होती है। एक शोध के मुताबिक इलायची में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्व शरीर की शुगर यानी इंसुलिन के लेवल को कम करने में मदद करती है और इलायची में मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी इफेक्ट्स और एंटीऑक्सीडेंट गुण क्रोनिक डिजीज यानी एलर्जी और सूजन की समस्याओं से भी निजात दिलाने में मदद करती है। साथ ही दोस्तों, इलायची सर्दी, खांसी या गले की खराश की प्रॉब्लम को भी दूर करती है। ऐसे में हरी इलायची बेहद ही फायदेमंद होती है। रात को गुनगुने पानी के साथ इलायची को चबा चबा कर खाएं। इलायची का सेवन करने से पेट में अल्सर की समस्या से छुटकारा मिल जाता है, क्योंकि इलायची के रोजाना सेवन करने से पाचन संबंधी समस्याओं से निजात मिल जाती है। दोस्तों, एक शोध के मुताबिक इलायची का अर्क गैस्ट्रिक अल्सर के आकार को कम से कम पचास फीसदी तक पूरी तरह खत्म कर देता है। साथ ही भोजन के बाद इलायची के सेवन करने से मुंह की दुर्गंध दूर हो जाती है और साथ ही दांतों की कैविटीज की समस्या से भी निजात मिल जाती है। इलायची खाने से उल्टी और मितली भी दूर रहती है। दोस्तों, इलायची के अर्क के सेवन करने पर लीवर से जुड़ी बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। इलायची के अर्क में मौजूद एंजाइम ट्राइग्लिसराइड से कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं। बार बार होने वाली घबराहट की समस्याओं से अगर आप परेशान रहते हैं तो ऐसे में दिन में दो या तीन बार या फिर घबराहट होने पर इलायची का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद रहता है। और दोस्तों, इलायची का एंटीऑक्सीडेंट।
तत्व ब्लड सर्कुलेशन को सामान्य बनाती है, जिससे मूड स्विंग में भी बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। साथ ही दोस्तों, अगर आप बढ़ते वजन और मोटापे से परेशान हैं तो ऐसे में अपनी डाइट में इलायची को जरूर शामिल करें। इसमें मौजूद पोषक तत्व तेजी से वजन घटाने में मददगार होते हैं। इलायची का तेल और इलायची का अर्क का उपयोग करने से फंगल इन्फेक्शन और पाचन संबंधी रोगों में रामबाण का काम करती है। साथ ही दोस्तों, इलायची के दानों का बेल की छाल के साथ काढ़ा बनाकर पीने से बुखार में लाभ मिलता है। इस काढ़े का सेवन दिन में दो से तीन बार करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे इलायची खाने के जबरदस्त फायदे। दोस्तों, अगर वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना।